पंजाब टेक्स्ट्बुक बोर्ड का मॉनेटरिंग सिस्टम नाकाम दर्से कुतब में एक और कारनामा निसाब में मतनाजा मवाद होने के सबब दूसरी जमात की इसलामियात पर पाबंदी किताब को निसाब रेफ्रेंस और सप्लिमेंटरी माटीरियल के तौर पर इस्तमाल ना किया जाए पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक बोर्ड अथारिटी ने मरासला जारी कर दिया पब्लिशर ने बगएर इजाज़त किताब शाया की मौामला इल्म में आने के बाद फोरी नोटिस लिया पब्लिशर से मवाद भी कबसे में ले लिया गया है सारे बजार से मतनाजा मवाद वाले किताब उठा ली है M.D. पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड अब्दलकयून की लहौर लियू से गुफ्तगू इस वाले से यह है कि जैसी भी गौर्विन के नोटिस में यह मामला आया है जिसके वाले से आप बात कर रहे है म.D. पंजाब यूनिवरसिटी में असातजा के एक्तलाफात खुलकर सामने आ गए वाइस चांसलर जफर मोही ने तालीमी कॉन्फरेंस की सदारत से इंकार कर दिया स्कूल एजुकेशन अथॉरिटीज की ना एहली बारा इसलाब में प्रेक्टिकल की नोट बुक्स ही तक्सीम ना हो सकी महकमा स्कूल एजुकेशन का नोटेस पौरी तोर पर नवी और दस्वी के तलबा में किताबे तक्सीम करने के एहकमा University of Health Sciences ने Medical Entry टेस्ट के उमीदवारों के लिए नई हदायात जारी कर दी पेपर में क्लिप बोड लाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी मंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के स्कूल में खसूसी बच्चों को तालीम मिलेगी लाहुर समेट साथ इजला के स्कूल मुन्तखिब स्कूल को फी ताले बिलम पढ़ाई के लिए एक हजार एक सो पचास रुपे दिये जाएंगे राइवेंड अस्पिताल के बाहर खातून के बच्ची को जनम देने का मौामला एमेज डॉक्टर आमिर बुफ्ती और गाइनकॉलजिस डॉक्टर अस्मा सर्वर मौतल लेडी हेल्थ विजिटर सुमेरा रमजान भी बरतरफ शेबाद स्रीफ का कहना है कि गरीब हामला खात को जबाब देना पड़ेगा सिवल सेक्रेटेरियेट में महकमा सहत की इमारत खतानाक करार महकमा सहत की बिल्डिंग लॉरंस रोड मुंतकिल करने का फैसला स्पोग में इजाफे से गले और आँखों की अमरास बढ़ने का खत्शा माहरीम ने स्पोग को शेहरियों की सहत के लिए खत्रा करार दे दिया सजना के सजना है मुझे सजना के जरां मुझे लटें सबाद दे अब नंग का रंग निखाजर के सजना है मुझे सजना के मगर अब सजना सबर ना हुआ मेंगा 25 अरब के मिनी बजट में मेक अप की कीमतों में इजाफा कवातीन को बनाव सिंगार के लाले पड़ गए कॉस्मेटिक्स की कीमतों में इजाफा तालेबात ने भी मुस्तिनत कर दिया अगर इतना अगुमत में मेंगा कर देगी तो फिर हम इस तरह किसे कैसे यूज़ करेंगे यह हमारे लिए बहुत परिशानी की बात है मेंगा हो गया है इसमें लोगर क्लास पीपल से हम लोग मतलब नहीं डील कर सकते जादा ये लोग कि मेंगा इन्हों ने इस वक्त इतना मेंगा कर दिया उस पर इतने ज्यादा टैक्सिस लगा दिये तो इनको तो बलके इस पर टैक्सिस कम करने चाहिए ताके हम इसको फोर्ड कर सेके और हम इसको डेली यूज़ कर सके मेक अप 50% बहुत जादा महिंगा हो गया तो हम कैसे करें हमने अब लिपस्टिक लगानी होती है रोज खवातीन तो खवातीन कास्मेटिक्स की कीमते बढ़ने पर ताजर भी परेशान कास्मेटिक समेट मुख्तलिफ अश्याप पर धरामदी ड्यूटि बढ़ाने के खिलाब लाहुर चेमबर के ताजर सरापा एहतजाज नारे बाजी मंजाब हकूमत का वजिर आला समेट सुबाई बुजरा के साथ सेक्यूरिटी पर मामूर अहलकारों के आडिट का फैसला मोटर बाइक एमबिलेंस कैंडल वजिर आला ने एक वाज़ा इमरान नजीर की सरवराही में एक और कमेटी बना दी कमेटी मोटर बाइक एमबिलेंस सर्विसे मुतलिक हकाइक का जायजा लेगी पहली दो रिपोर्ट्स में खाम्यों की निशान दही हो चुकी डेप्टी डारेक्टर एसक्यू डबल वन डबल टू ने भी लाहॉर निउस की ख़बर की तस्दीक करती नैब करप्शन का घड़ है करप्शन नैब से ही शुरू होती है नैब को सिर्फ सियासी फाइदों के लिए बनाया गया कौम के वसाइल को लूटने वालों का इहतसाब नहीं हुआ मुशर्फ दोर में नैब क्या करता रहा सब जानते हैं वजीर आला पंजाब शेहवास शरीफ के नैब पर ताबर तोड हमले साबिक विजीर आजम नवाज शरीफ 22 अक्तूबर को लंदन से लहोर आने का इमकान नवाज शरीफ ने पियाए की परवास साथ पांच आठ पर बुकिंग करा ली खैबर पक्तून क्वाबे नून लीक की विकट गिर गई आसिफ जर्दारी से बिलावल हाउस में साबक रुकने असम्बली दोस्त महम्मद खान की मुलाकात पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान आसिफ ली जर्दारी की साबक विजर आजम सेद यूसफ रजाली गिरानी से भी मुलाकात मुल्की स्यासिस उर्तिहाल और आएंदा इंतखाबात की हिकमत अमली पर मुशावरत तीन साल के लिए हकूमत बनाने की आईन इजासत नहीं देता चोर दर्वाजे से एक्तदार हासल करने की साज़श काम्याब नहीं होकी अदलिया और फौज को किसी ने गाली नहीं दी स्पीकर आसादे की मीडिया से गुफ तगू पंजाब असम्बली में स्पीकर राना मुहमद इकवाल से भी मुलाकात मारूफ टीवी एंकर की बेटी की मर्यम नवास के बेटे से शादी की जूटी खबरे FIA साइबर क्राइम ने तहकिकात शुरू कर दी फेस्बूक, ट्विटर और सोशल मीडिया के दीगर जराय से राब्त हाई कोट ने हाफ़ साइद की नजर बंदी में एक माह की तोसी कर दी हाफ़ साइद के चार साथियों जफर अक्बाल, अब्दुल्रह्मान, आबिद, काशिफ, नयाज और अब्दुल्ला अबैद की नजर बंदी में तोसी की दर्खास मस्तरत आफ़ साइद की तीन माह की नजर बंदी के लिए हकूमत ने दर्खास दी थी जावेद कोडू की हालत संबलने लगी की डॉक्टर्स ने मुकमल सहत्याबी के लिए आठ से दस रोज का वक्दे दिया जवेद कोडू का मौबना उठाने पर फंकार भरादरी लहौर नियूस के शुकर गुजार लहौर नियूस ने उनका साथ दिया हमें बहुत खुशी हुई है और मैं लहौर नियूस का बहुत शुक्रियादा करती हूँ ये लाहूर नियूस ने जो भी किया है ये कोड़ू साब के लिए किया बहुत अच्छा किया हम तो ये शुक्रिया दा करते हैं लाहूर नियूस का कि इन्हों ने बहुत साथ दी है उनकर और ये हमेशा आप आर्टिस्टों का भी बहुत साथ देते हैं लहोर नियूस का बहुत मश्कूर हों कि जिन्नों ने आवाज उठाई और हमारी जावेद कोडू साथ जो इस वक्त अलील है बहुत सक्त बिमार है कि उनकी आवाज पर माशालला उसको दुआईयां वगारा सब कुछ मुफ्त मिल रहा है क्या पकाएं और क्या खाएं महंगी सब्जियों ने अवाम को चकरा दिया यमार्टर एक बार फिर 120 रुपे किलो पर पहुंच गया प्याज 90 रुपे किलो पर बरकरार भिंडी और करेले भी महंगे शहरी परेशान पाक स्रिलंका टी ट्वंटी मैश की तैयारियां जिलह इंतजामियां पीसी बी और सेक्यूरिटी हुकाम का इजलास इंतजामी अमूर का जाहिजा लेने के लिए रुजाना की बन्याग पर इजलास बुलाने का फैसला दिवाली पर पाक भारत सरहदी फोर्सेज में मिठाई तक्सीम वागा टारी बॉर्डर पर रेंजर्जर्ज और बी एस एफ के कमांडोज ने एक दूसरे को मिठाई का तौफा दिया शेहर में दिवाली के रंग रोशनियों की बहार हिंदू बरादरी आज अपना मजभी तहवार दिवाली मना रही है क्रिशन मंदर में हिंदू कम्यूनिटी की खसूसी तक्रीब चेर्मन मतरू का वक्फिमलाग बूर्ट सदीक फारूक ने के काटा और 9 साल की दूरियां कुर्बद में बदल गई अदाकारा नर्गेज और निदा चौधरी में सूला हो गई महफिल थेटर में ड्रामे की फ्ताही तक्रीब में एक साथ चल वकर असलाम अलेकुम लहोड नियूस के साथ मैं हूँ अजीम राना हेड डाइंज अपने जानी बुलिटन का आगास करते हैं लैसको इंतजामिया की मुझरिमाना गफलत ने एक और बच्चे की जिंदगी बरबाद कर दी कोड़ खाजा साथ का रहाईशी दस साला अब्दुल्ला उम्र भर के लिए माजूर हो गया अब्दुल्ला 11 केवी की हाई वोल्टेश तारों से टकरा गया था जिसके बाइस उसके दोनों बाजू काटने पड़े लैसको की संगीन गफलत के बाइस मेहनत कश खादिम हुसैन का दस साला बेटा अब्दुल्ला उम्र भर के लिए माजूर हो गया मासूम अब्दुल्ला घर की चट पर खे रहा था के बिलकुल साथ से गुजरने वाली 11,000 केवी की तारों से छू कर बूरी तरह जुलस गया बचे को शदीद जखमी हालत में अस्पताल मुन्तकिल किया गया जहां उसकी जान तो बच गई लेकिन दोनों बाजू काटना पड़े मकामी M.P.A. चोधरी शहवाज ने मिहनतकश के घर जाकर गोया अपना फर्ज पूरा कर दिया लेकिन संगीन गफलत के जिमदार किसी अफसर के खिलाफ कोई कारवाई नहो सकी बदकिस्मत माँ बाप के आंसू हैं के रुकने का नाम ही नहीं ले रहे गम से निडाल वालिदें ने वजिर आला पंजाब से वाके का नोटिस लेने का मुतालबा किया है लेसको की नाएहली के बाइस शहर भर के मुख्तलिफ गली महलों में मौत बन कर मंडलाते तार किसी भी वक्त बड़े हादसे का पेश खेमा साबित हो सकते हैं गुलबक्तरी फिर दोस मारकिट के लाके में आग भज़क उठी तीन बचिया जुलस गई लड़की के जहे इसका समान खाक सर हो गया आग से जुलसने वाली तीन बचियों को हस्पताल दाखिल करा दिया गया फिर्दोस मार्किट के इलाके में शॉर्ट सर्कुट ने घर जला दिया आग से जुलसने वाले तीन बचों को हस्पताल मुन्तकिल कर दिया गया एले खाना बच्चों के जुलसने और नुकसान से सक्त परेशान एले खाना का कहना है कि आएंदा हफ़ते बेटी की शादी थी जिसका जहेज राक में तबदील हो गया घर में मेरी भांजी थी तीनों चोटी और टीवी अंदर देख रही थी वह सपार कोई लैट उदर से रेस्क्यू की जानित से फोरी कारवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया गया फार ब्रिगेड अमले का कहना है कि जैसे ही आग की इतला मिली फोरी कारवाई शुरू कर दी हमें काल आई कि आग लगी हुए किसी प्लाजे में मैं फॉरन पहुंचा हूँ इदर मेरे आने से पहले रेस्क्यू डबल वन डबल टू की अम्बॉलेंस तीन लड़कियों को ले गई थी मतलब कि वो दुएं की वज़ा से एक थोड़ी सी बाजों से लड़की जुलसी है दूसरी दो वैसे भी होश हुई थी लेकर वो अभी पता चला है के ठीक है शौर्ट सरकुट की वज़ा से लगने वाली आग ने करीबी रहाईशियों को भी खौफजदा कर दिया कैमरामेन शहबास हनीट के साथ नदीम बलोच लाहोर नियूज शहर में दिवाली के रंग रोशनियों की बहार हिंदू बरादरी ने अपना मजभी तहवार दिवाली मनाया रावी रोड क्रिशन मंदर में हिंदू केमिनिटी की खसूसी तक्रिबाद का इhtमाम किया गया दिवाली हिंदू मत का रोशनियों का तहवार शहर में रहने वाले हिंदों ने क्रिशना मंदिर में इखटे होकर पूजा की जबके मकसूस अंदाज में भजन भी गाए गए इस मौके पर दीगर मज़ाब से तालुक रखने वाले अफराद ने भी शिर्कत की चेर्मेन मतरूका वकफ अमलाक बोर्ड सदीक फारूक ने बतोर महमाने खसूसी शिर्कत की उनका कहना था कि पाकिस्तान में अकलियतों को मजभी अजादी हासिल है दिवाली की तक्रीब में शरीक डाक्टर मुनवर चांद का कहना था कि भगवान राम चंद की याद में दिवाली मनाई जा रही है राम चंदर जी जब 14 साल का बनबास काटके माता सीता को रावन की कहसे अजाद कराके रावन को मारके और वापस अईुदे अपरी आए हैं और उनके आने की हुशी में ये दिपक माला हो रही है शुरका ने दिगर मजाहब से शेहरियों की जानिब से तकरीब में शिरकत को खुशाइंद करार दिया कैमरामें फखर अबास के साथ आतिव भटी लाहोर नियूज वजिर्याला मुहमद शहबाद शरीफ की हिंदू बरादरी को दिवाली के तहवार पर मुबारक बाद केते हैं मुलक में तमाम अकलियतों को बराबर के हकुक हासिल है दिवाली का तहवार इतिहाद और यगजहती के साथ खिदमत का एहसास बेदार करता है तफसिलात के लिए देखिए ये रिपोर्ट वजिर्याला मुहमद शहबाद शरीफ ने दिवाली के तहवार पर हिंदू बरादरी को डेरो मुबारक बाद दी है अपने पेगाम में उन्होंने कहा कि एक दूसरे की खुशियों में शरीक होने से महबत और बाईचारे को फरोग मिलता है दिवाली का तहवार पाईचारे और खैर सगाली के जजबात को फरोग देता है शेहबास श्रीफ ने कहा कि आइन के तहट पाकिस्तान में तमाम अकलियोतों को बराबर के हकुख हासिल है वजीर्याला का मजीद कहना था कि मॉल्क में बसने वाली हिंदू बरादरी ने मुल्क की तरकी और खोशाली में एहम किरदार अदा किया है पाकिस्तान के समाची, मौाशी और सियासी मैदान में हिंदू बरादरी का किरदार काबले तहसीन है मुसल्मान सिक, हिंदू, एसाई, पार्सी समय तमाम अजाहब के लोग इस मुल्क के शहरी है शहबाद शरीफ ने कहा कि एक दूसरे के गम बांटने और खुशियों में शरीक होने से बाईचारे, अखुवत और अमन का पेगाम आम होगा और अब आपको बताएंगे पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड का मॉनीटरिंग सिस्टम नाकाम दर्स कुतब में एक और कारनामा नसाब में मतनाजा मवाद होने के सबब दूसरी जमाद की इसलामियाद पर पाबंदी किताब को नसाब, रेफरेंस और सप्लिमेंटरी माटीरिल के तौर पर इस्तमाल ना किया जाए पंजाब करिकुलम टेक्स्ट बुक बोर्ड अथॉरिटी ने मरासला जारी कर दिया दूसरी जमाद की इसलामियाद की किताब में मतनाजा मवाद किताब प्राइवेट पॉबलेशर ने चापी मगर इसकी मौनीटरिंग की जिबेदारी बोर्ड की थी बोर्ड की गेर जिमेदारी से मौामला मनजर आम पर आया तो बोर्ड को होश आया एक्शन लेकर फौरी पाबंदी का नोटिफिकेशन तमाम बिस्टर्ट एजूकेशन अथॉर्टिस और तालीमी बोर्ड को बिजबा दिया M.D. अब्दुलकयूम का कहना है कि फौरी तोर पर पॉबलेशर के खिलाफ F.I.R. दच करा दी गई है हमने फौरी तोर पे उस पे एक्शन लिया है उसको किताब को भी बेंड कर दिया है और ये किताब जो है ये बगएर बोर्ड की जाज़त के जुबलेशर के तैट कोई किताब जो पहले जमाद से लेकर बारवे जमाद तक की जिद्टी टेक्सबुक हैं तो बगएर बोर्ड की जाज़ते नहीं चापी जा सकती एमडी का मज़ीद कहना था कि मार्किट में मौजूद किताबों को भी जब्द कर लिया क्या है आतिफ परवेज लाहॉर नियूज मेडिकल एंट्री टेस्ट का मौामला यूनिवरसिटी ओफ हेल्थ साइंसेज ने मेडिकल एंट्री टेस्ट के उमीदवारों के लिए नई हदाया जारी कर दी पेपर में कलिप बोर्ड लाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी University of Health Sciences Medical Entry Test के लिए एक बार फिर तयार उमीदवारों के लिए सक्त हदायात भी जारी कर दी Entry Test में क्लिप बोर्ड या इम्तिहानी गता लाने की अजाज़त नहीं होगी धाती पेंट, घड़ी, कैलकुलेटर और मुबाइल फून लाना भी सक्ती से मना तमाम उमीदवार सिर्फ प्लास्टिक के दो निले बॉल पर ड्ला सकेंगे इम्तिहानी मरकज में तल्बा को तराशी के मराहिद से भी गुजरना होगा University of Health Sciences ने Medical Entry Test को फूल प्रूफ बनाने के लिए उमीदवारों को तमाम हदायात पर सक्ती से अमल करने का पबंद बनाया है कैमरा टीम के साथ पारूख हमजा लाहूर नियूज 25 अरब के मेनी बजट में मेक अप की कीमतों में इजाफा इजाफे ने खवातीन को चकरा कर रख दिया खवातीन को बनावसे इंगार के लाले पड़ गए कास्मेटिक्स की कीमतों में इजाफा खवातीन ने मस्तरद कर दिया 25 अरब के मेनी बजट ने मेक अप के सामान को भी अपनी लपेट में ले लिया 731 अश्या की दरामत पर 5-80 फीसद तक रेगुलेटरी ड्यूटी आयद कर दी गई है जिससे शैंपू, परफ्यूम समेट मेक अप की दीगर मस्तरद मेंगी हो गई है मेक अप की कीमतों में इजाफे ने खवातीन को परिशान करके रख दिया है फैशन की दीवाने खवातीन कहती है मेक अप तो हर रोज करना होता है कीमतों में इजाफे से घर का बजट मुजट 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 होगा अगर ज्यादा कुछ ना ले तो इस लिपस्टिक तो लगानी होती है वो भी अतनी ज्यादा महिंगी कर दिया अगर 50% अब होने से अगर लेस होता तो यह बहुत अच्छा तो हमारे लिए खवातीन का शिक्वा है कि हर बजट के बाद कास्मेटिक्स की तमाम अशियां महिंगी हो जाती है मेक अप सामान की कीमते बढ़ाना सरा सर जल्म है दूसरी जाने माहिरीन के मताबिक अधाफी ड्यूटी के नफास का मकसद इन अशियां की दरामद में कमी लाना है ताके बजट खसारा कम किया जा सके कैमरमेन फाइज नूर के साथ अक्सा मुगतार लाहॉर नियूज मेक अप सामान की कीमतों में इजाफे ने मर्द और खावातीन दोनों को परिशान कर दिया लबी बार्शत की रिपोर्ट मसकारा मसकट से लाई लिपस्टिक लंडन से लाई मेक अप ऐसा करती है जी जैसे इसने करी पड़ाई बनाव सिंगार के बगएर हावातीन की जिन्दगी अधूरी मगर मेक अप मसनुआत के महिंगाई ने हावातीन की मुश्किलात में इजाफा कर दिया हवातीन ने मेक अप पचास पीसद इजाफा पर नाला ऐसे में मर्द हजरात का कहना है कि मेक अप की महिंगाई ने इनकी जेब खाली कर दी है बहुत गुसे वाला रियक्शन है क्योंकि हम लोग इस चीज़ से पहले बहुत दुखी थे सारे जुलम औरतों की उपर ही है पहले किचन के अंदर टमाटर प्याज महिंगा कर दिया अब मेक अप महिंगा कर दिया मुझे ये बताएं कि औरत कहां चली जाए मेक अप की प्रोड़क्स जो है वो बहुत महिंगी होती जा रही है इसी 65 में खवातीन के गाल बगर मेक अप के ही लाल हो रहे है कैमरामेन अब्दुलराफिक के साथ लभी बारशिद लाहोर नियूज वफाकी हकूमत की जानिब से पास होने वाले मेनी बजटे शेहर की खवातीन को परिशान कर दिया मेक अप अश्याप पर इजाफी टेक्स लगने से लाहोरी खवातीन की बेचैनी के बारे में बताएंगी माहनूर खालिद अपनी रिपोर्ट मर बनाओ सिंगार खवातीन का शोक मिनी बजट फैशनेबल खवातीन के लिए बड़ी परिशानी ले आया खवातीन का मन पसंद मेक अप हो गया है मेंगा जिससे वो नाखुश है कहती हैं मेक अप की जाफी कीमतें वापिस ली जाएं इसके बगएर गुजारा नहीं लड़कियों का कास्मेटिक साइज हो काता है आपने वो भी मेंगा कर दिया है तो हम क्या करें हो दूसरी जाने दुकानदार भी परेशान है इनका कहना है कि मेक अप मेंगा होने से फरोक्त में कमी आने का इमकान है खरीदार हो या दुकानदार दोनों ही हकूमत से बनाव सिंगार की अशिया पर लगे टेक्स को वापिस लेने का मतालबा करते दिखाई देते हैं कैमरा मैन फाइज नूर और साथी रिपोर्टर निगार कुरम के साथ महनूर खालिद लाहोर नियूर 731 एशिया पर दरामदी डूटी में इजाफे से महगाई का एक और तुफान अवाम के लिए तैयार है लाहोर चेमबर ने आरडी में इजाफा मुस्तरत कर दिया देखिया अब्दुकादर मतने की रिपोर्ट दरामदी अशिया पर रेगुलेटरी डूटी में इजाफा लाहोर चेमबर आफ कॉमर्स में पाकिस्तान ग्रॉसरी इंपोर्टर्स एस्सीशन का इजलास चेमबर के सीनियर नाइब सद्र खाजा खावर रशीद का कहना था कि खाम माल पर डूटी में इजाफा समझ से बालातर है चेरمن पियाफ इरफान इखाल शेख ने कहा कि रेगुलेटरी डूटी से सिर्फ समगलिंग में इजाफा होगा टूथ पेस्ट कास्मेटिक टेरी अशिया और कैमिकल समेट 731 अशिया पर दरामदी जूटी में इजाफा किया गया है कैमरमेन हाफिस अजीम के साथ अब्दुकादिर मदनी लाहोर नियूज मिनी बजट के बाद सियासी दुनिया करूख करते हैं वजीर आला पंजाब शेबास शरीफ ने नैब से मुतलिक खामोशी तोड़ दी नैब को करप्ट इदारा करार दे दिया कहते हैं नैब करप्शन का गड़ है करप्शन नैब से ही शुरू होती है और मुशरफ दौर में नैब क्या करता रहा सब जानते हैं मुशरफ दौर में नैब क्या करता रहा सब जानते हैं मुशरफ दौर में इसको उठा लो उसका इतसाब कर लो कोई पूछता नहीं था मुशरफ के दौर में नैब क्या करता था सर्फ उसको ठालो जनाब और बाकी बाद में भी शबाद शरीफ का कहना था कि कौम के वसाइल लोटने वालों का कभी ये तसाब नहीं हुआ नैब करॉप्शन का गड़ है इसे सिर्फ स्यासी फाइदों के लिए बनाया गया वजीरियाला पंजाब का कहना था के कौरॉप्शन में मुलब इस तमाम अनासर के खिलाफ बिला इम्तियास कारवाई होनी चाहिए स्पिकर कौमी असेंबली आयास सादिक का कहना है कि अदलिया या फाज को किसी ने गाले नहीं दी इदारों का इतराम सब पर लाजम है साज़शी अनासर इदारों में तसादुम चाहते हैं और पाकिस्तान में जमूरियत अभी तक मुस्ताकम नहीं हुई स्पिकर कौमी असेंबली अयास सादिक पंजाव असेंबली पहुंचे और स्पिकर नाना मुहमद इकबाल से मुलाकात में असेंबली परफॉमस पारलमानी सियासी अमूर पर तबादला ख्याल गिया मीडिया से गुफटगू करते हुए आया सादिक मुखालफीन पर खुब गर्जे बर्से बोले वो अनासर जो गैर जमूरी और चोर दर्वाजों से इक्तदार में आना चाहते हैं हकुमत के खिलाफ साज़शें कर रहे हैं वो अनासर जो अलेक्शन जीत के एक्तदार में नहीं आ सकते जो चोर दर्वाजे इस्तमाल करते हैं इस तरह के साज़शी पूरे पाकिस्तान में फैले हैं आईन और कानून कहीं किसी तरह इजाज़त नहीं देता कि तीन साल की कोई हकुमत बनाई जाए ये वो जमाने चले गए कि जब आला अदलिया ऐसे पैगाम देते थे या ऐसे फैसले करते थे आया सादिक ने कहा कि हमारे दुश्मन चाहते हैं कि इदारे आपस में लड़ें इदारों में तसादम किसी भी तोर पर मुल्क के हक में नहीं स्पीकर कौमी असेमली ने वाजिया कि अदलिया या फौज को किसी ने गाली नहीं दी इन इदारों का इखतराम हम सब पर लाज़म है उनका मज़ीद कहना था कि नवाज शरीफ बेगम कलसूम नवाज की सेहत बेतर होते ही वतन वापस आएंगे कैमरा टीम के साथ दानियार रठोर लाहूर नियूज पाकिसान फिपल्स पार्टी अकलियति विंग लाहूर के सीनियर नाइब सदर बिशप डॉक्टर डैनियल नवाब की अकलियति रहनमाव समेत तहरीक इनसाफ में शमूलियत मौडल टाउन में इस तकबाल या तकरीब पीटी आई के बैजिस लगाया गए मुहम्मद हैदर गफूर की रिपोर्ट पीपल्स पार्टी को एक और जटका खलियति विंग लाहूर के सरकरदा रानुमा पहरीक इनसाफ के हो गए तहरीक इनसाफ लाहूर के सदर वलीद इकबाल ने बिशिप डॉक्टर डैनियल नवाब बिशिप डॉक्टर शफकत गुलजार संदू डॉक्टर इनसराम सौदागर और दीगर का इस्तिक्बाल किया M.P.A. साधिया सोहेल, इजाज चौधरी, नाईम लहक और लाहूर की दीगर खयादत की भी तकरीब में शिरकत वलीद इकबाल ने कहा कि तहरीक इनसाफ अकलियतों के हकुक पर यकीन रखती है तहरीक इनसाफ में शमूलित की मजीद बड़ी खबरे सुनने को मिलेंगी मेरे लिए बेंतहा खुशी का मकाम है, बाईसे मुसरत और इफ्तखार है अपनी पार्टी के जो यहां काईदीन मौजूद हैं उनको और जो अब दूसरी पार्टी से आने वाले काईदीन जो हम में शामल हुए हैं उनको मुश्तरका वेलकम पेश करूँ, आपको वेलकम करते हैं पाकिस्तान तहरीक इनसाफ में पी टी आई में शामल होनेवाले अगलीटी रहलौाओं का कहना था पेवल्स पारटी अब जमोहरी जमात नहीं रही वरकल्स कर्वेंचन के नाम पर अखलीटों की तजरील की जाती है पारिटी हमने इसलिए चोड़ी है कि अब जो जमूरियत है वो पारिटी के अंदर नहीं रही है नया पाकस्तान जो बनना है उसका हम साथ देंगे चेर्मेन इमरान खान साथ का हम साथ देंगे अमरान खान साहब का जो विजन है वो पाकिसान को बचाने का है और बिलकसूस अमरान खान वाहिद वो लीडर है जो ने करप्ट माफिया को बेर निकाब किया एटियाई लाहूर के सदर वलीद इकवाल का कहना था कि अखलियतों के हकूप का तहाफूस करते हुए तहरीक इनसाफ के तमाम कारकून मिलकर इमरान खान के साथ काम करेंगे कैमरामेन शहबाज हनीब के साथ मुहम्मद हैदर गफूर लाहूर नियूस मार्डल टाउन में नून लीगी रहनुमा हमजा शहबास की सेरे सदारत इजलास इस मौका पर एन एक सो निस के तरक्याती कामों का जाइजा लिया गया हमजा शहबास शरीफ ने बलद्याती नुमाइंदों के मसाइल सुने और हल करवाने की यकीन दहानी भी कराई हमजा शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ शोबों के अफसरान को हदायत की कि वो बलद्याती नुमाइंदों के साथ मिलकर काम करें और आवमी मसाइल हल करने में कोई गफलत ना करें दानिया रटोर लाहूर नियूस नियूस बुलिटन में वक्त हुआ है एक शॉट ब्रेक का और ब्रेक से पहले लाहूर नियूस फटाफट सिवल सेक्रीटिरियेट में महकमाई सहथ की अमारत खतना करार महकमाई सहथ की बिल्डिंग लॉरंस रोड मुंतखिल करने का फैसला मजाब रेंजर्स और पुलिस का कोट लखपत के लाके में मुश्टर का सर्च आपरेशन मुतादित अफराद की बायो मेट्रिट चेकेंग और 9 साल की दूरियां कुरबत में तफदील थेटर की सूपरस्टार नरिकिस और अदागारा निदा-चोधरी के तर्मियान सूला हो गई वल्कम बैक और आपको बताते हैं कि एक्तियारात की जन्ग जारी है एक्तियारात दो एक्तियारात दो अख्तियारात लेने गए वाइस चेर्मेंज बीठी गोली लेकर वापस ले गए एतजाज के बावजूद हमजा शेहबास से मुलाकात ना हो सकी वजीर बल्दियाद मन्शाओला बट ने पीर तक के लिए टरखा दिया अख्तियारात दो अख्तियारात दो बेबसी की तस्वीर बने 123 वाइस चेर्मेन इख्तियारात के हصول के लिए मॉडल टाउन में 180 ہ एवाने वजीर ना पुहंच गए मिर्जा रिज्वान बेक की सरवराही में वाइस चेर्मेंज इख्तियारात ना होने की दुहाईया देते रहे वाइस चेरमेंस पहुंचे तो थे हमजा शहवास से मुलाकात करने मगर नाकाम रहे वजीर बल्दियात ने इहतजाजी नमाइंदों से मुझारात किये और यकीन दाहानी कराई कि पीर तक उनके मसाइल हल कर दिये जाएंगे वाइस चेरमेंस का कहना था कि अगर पीर तक उनके मुतालबात ना माने गई तो पंजाब भर में दमा दम मस्त कलंदर होगा उन्होंने हमें पीर का रोज दिया 11 बजे उन्होंने का जो आपके मुझारात हैं इन्शालला हमजा शिवास तक वो पहुंच जाएंगे और 100 पीसद नहीं अक्रामलहसन और साथी रिपोर्टर सभीलहसन के साथ इमरान मलीक लाहोर न्यूज डेप्टी मेयर्ज और चेर्मेंज के बाद वाइस चेर्मेंज ने भी अपने हकूक के लिए सदाएं इहतजाज बलंद कर दी एवान वजीर आला से सिर्फ तसलिया मिली लाहोर न्यूज ने आवाज उठाई तो अरकान एसम्बली भी वाइस चेर्मेंज के हक में बोल उठे तानिया लाठोर के रिपोर्ट हकदारों के हकूक की आवाज लाहोर न्यूज वाइस चेर्मेंज के हकूक की आवाज लाहौर न्यूस के तवस्थ से पंजाब एसम्बली पहुंची तो इहतजाच के हक में अरकान एसम्बली भी सामने आ गए हुक्मरान जमाद के अरकान एसम्बली के ख्याल में वाइस चेरिमानों के इहतजाच की नौबत ही नहीं आनी चाहिए थी अगर आप एसम्बली फ्लोर से सुभाई वजीर वजीर वराय तरकियाती मनसुबाबंदी मलक नदीम कामरान ने खुशखबरी सुनाई कि मीटिंग हो रही है जल्द वाइस चेरिमाने को साइनिंग अथारिटी में डेगी कल भी हमारी सिल्सले में मीटिंग हुई है आज भी तीन बज़े इसी सिल्सले में मीटिंग हो रही है कि कनून के दारे में रहते हुए हम इनको और अख्तियारत क्या दे सकते हैं जिससे ये सैटिस्पाई हो जाए डिप्टी मेयर्स और चेर्मेन अपना हक और अख्तियार पाच चुए है वाइस चेर्मेन अपने हकूप के लिए कोशा हैं अब देखना ये है कि कांसलर्स कब अपने हकूप के लिए सामने आते हैं दानियाल राठो लाहूर नियूज मैकमा दाखला में कैदियों के फिंगर प्रिंट्स के मनसूब पर अमल धरामत का मौामला पंचाब हकूमत के भारी तंखाओं पर मकररर सरकारी माहरین की खिद्मात नजर अंदाज करोड़ों रुपे के वजगेर मुलकी माहरین की खिद्मात से इस्तफादा करने का फैसला कर लिया गया मुकामी माहरین की कारकर्दगी और हकूमती मनसूब अबंदी पर सवाल या निशान मनसूबे में गयर मलकी माहरین के प्रोटोकॉल के लिए 19 लाक फजाई सफर के कराई के लिए 9 लाक रुपे मुगतस गैदियों और जराइम पेशा अफराद के फिंगर प्रिंट्स फ्रांजिक एजनसी लाहर में महफूस किया जाएंगे मनसूबे की तक्मील से संगीन जराइम में मुलवेस अफराद का रिकॉर्ड मजीद बेहतर अंदास में मुरत्ब किया जाएगा महकमा दाखला पंजाब का ये मनसूबा 30 जून 2018 में मुकमल होगा कैमरा टीम के साथ फारुक एहमद बोदला लाहर नियूस अरब आपको बताएं कि सर्दियों में गैस की बिला तातुल फराहमी का इंदिया मिल गया है इरान और तुरकमानिस्तान गैस पाइपलाइन मनसूबे में ताखीर से अब एलन जी ही रिलीव देने का सबब बनेगी तफसिलात राना फाहद की रिपोर्ट में चंद वरस से गैस दस्तियाबी मौसम सर्मा में हो जाती है मुश्किल लेकिन अब हकूमत ने इसका हल निकाल लिया है और सुई नौदरन ने प्लैन तैयार कर लिया है 600 मिलियन क्यूबिक फुट एलन जी की दरामज शुरू हो चुकी है मजीद 600 मिलियन आइंदा माह से सिस्टम का हिस्सा बनेगी और यही एलन जी गैस लोडशिटिंग से बचने का सहारा होगी सुई नौदरन ने सुई नौदरन को मिलेगी सर्दियों में तकरीबन 2700 मिलियन क्यूबिक फुट तक गैस रोजाना जिससे उमीद है तमाम शुबों को गैस पराहमी में बहतरी आएगी हम किसी की गैस बंदनी करेंगे इंशाला इंडस्टि भी चलेगी सी एंजी भी चलेगी और थर्मल पार्स स्टेशन भी चलेंगे पिछे साल हमारे पास जो गैस थी वो तकरीबन 2000 मिलियन क्यूबिक फुट अडे थी इस तफ़ा इंशाला हमारे पास 2700 मिलियन क्यूबिक फुट अडे होगी उधर गैर कानूनी कंप्रेसर्स के जरीए आम सारिफ के हिस्से की भी गैस खींच लेने वालों के खिलाफ भी कारवाई अमल में लाई जाएगी कैमरमेन साधी दिलियास के साथ राना फाहद लाहोर नियूज और अब कुछ बात महगाई की करते हैं महगे प्याज ने अवाम की मत मार दी है प्याज होगा तो हंडिया पकेगी क्या पकाएं क्या खाएं समझ से बाहर है सरकारी रेट 68 रुपे होने के बावजूद प्याज 90 रुपे फी किलो फरोख्त हो रहा है अवैसवेर की रिपोर्ट सबजी मंडिया हो या आम बाजार किसी को मकरर करदा सरकारी रेट की फिकर नहीं अड़ हती हों या दुकानदार हर कोई मनमाने रेट्स वसूल कर रहा है मार्केट कमेटी के जानब से दो रुपे इजाफे के बाद प्याज की केमत 68 रुपे फी किलो मकरर की गई लेकिन मंडियों में 90 रुपे फी किलो फरोख्त हो रहा है दुसरी जाने प्याज महंगा होने से बिंडी और क्रेले समय कई दीगर सबजियों की फरोख्त में कमी आई है खरीदारों का कहना है कि प्याज महंगा है सस्ता होगा तो ही मौसमी सबजियां खा सकते हैं इदर मार्किट कमेटी ने टमाटर की कीमत चार रुपे इजाफे के बाद 82 रुपे फी किलो मकरर की लेकिन मंडियों में कीमत 120 तक जा पहुंची है कैमरामेन हाफिज अजीम के साथ आवेस विर्क लाहूर नियूज बहतर और तवानाई से भर पूर घजा की वरहामी यकीनी बनाने के लिए यूके-8 की जानिब से 48 मिलिन पाउंड की इमदाद का ऐलान किया गया सुभाई वजीर खुराग बिलाल यासीन कहते हैं के हकुमत की सारी तवज्ज़ खुराग की कमी को दूर करने पर है माहनूर खालिद के रिपोर्ट यूके-8 के जेरे एहतमाम अवारी होटल में फूट फोर्टिफिकेशन के हवाले से सेमिनार का इनकाद हुआ सुभाई वजीर खुराग बिलाल यासीन, चेर्मेन इंटरनाशनल ड्वेलपमेंट, डी एफ आईडी के सीरियर औहुदेदार और माहरी ने घजा शरीक हुए सेमिनार का मकसद पाकिस्तान में घजा की तक्वीद के हवाले से आगाही फराहम करना और इसके लिए अदारों के तावन पर वोर्ख करना था बरतानी अदारे की जानिब से गंदम, आटा घी और गजाई अच्जा की बेहतरी के लिए 48 मिलियन पाउंड की इमदात का ऐलान किया गया बिलाल यासीन ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि हकूमत का पूरा ध्यान फुराक की कमी को दूर करने पर है दिपार्टमेंट आफ इंटनाशनल ड्विलप्मेंट की हेड जो आना रेड ने कहा कि पाकिस्तान में घजायत से भरपूर खुराक फराहम करना तरजीहात में शामिल है सेमिनार से सुबाई वजीर माहूलियाद बेगम जखिया शाहनवाज ने भी खिताब किया और बेहतर खुराक के लिए किये गए हकूमती एक्दामात का जिकर किया कैमरामेन शुईव साइमन के साथ महनूर खालिद लाहौर नियूज और अब जुर्म की दुनिया से खबर शामिल करते हैं शफीकाबाद में पुलिस एहलकार रिश्वत लेते पकड़े गए पुटेच साब ने आई तो हुकाम ने रिश्वत लेने पर एहलकारों को मौतल कर दिया अदान भटी की रिपोर्ट पुलिस वालों की वर्दी बदली मगर हरकतें बदली ना रवाया थाना शफीकाबाद की हदूर में एक नहीं दो नहीं तीन तीन एहलकारों ने रेडी बान को भी ना बख्षा पांच पांच सो रुपे रिश्वत ली और रफू चकर हो गए एहलकारों की रिश्वत लेने की फूटिज लाहॉर नियूस को मौसूल टी आई जी ओ उपरेशन्स डॉक्टर हैदर अशफ ने रिश्वत लेने पर तीनों एहलकारों को मौत्तल कर दिया जबकि एहलकारों के खिलाफ महकमाना कारवाई भी शुरू करती गई है स्नैप चैट पर खतरनाक टास्क की वीडियो अपलोड करने का मौामला खतरनाक स्टंट की मनसुबा बंदी करने वाले नौजवान आज पेश नहीं हुए साइबर क्राइम सरकर ने कल तलब कर लिया वीडियो बिनाने वाले नौजवान का मूबाईल फोन फॉरेंजिक के लिए भीज़िया किया गाहिल सेहित की रिपोर्ट कातिल ब्लू वेल गेम की तरस पर खतरनाक खेल मूँ और हाथ बांद कर गाड़ी का लाग खोलने के खेल में शामिल हुसनैन, सल्मान, हमजा और उस्मान अब कल तफ्तिशी अफसरान का सामना करेंगे एफ आई एन ने तहकीकात का दाइरा बढ़ाते हुए वीडियो बनाने वाले सल्मान का मूबाईल फोन फ्रांजी के लिए बिज़वा दिया तफ्तिशी अफसर आशिर अरवन का कहना है कि तहकीकात का सिल्सला जारी है लड़कों ने टास्क की वीडियो अपलोड की जिस से सोशल मेडिया पर खोपोहरास पहला मुबाईल फोन की फ्राजिंग रिपोर्ट के बाद इस केस में तहकीकात को मुजीद आगे बढ़ाया जाएगा कैमरा टीप के साथ राहिल सेयद लाहूर नियूस लाहूर नियूस में खबरों का सिल्सला जारी रहेगा आप रहिए लाहूर नियूस के साथ वल्कम बैक खबरों का सिल्सला आगे बढ़ाते हैं महकमा पुलिस में कामयाब उमीदवारों को भरती ना करने के खिलाफ दाएर दर्खासनों पर समात हुई लाहूर हाई कोट ने नई भरतीयों के लिए दिये गए इस्तिहार पर हुकमें इमतनाई जारी कर दिया आई जी पंजाब से 13 नवेंबर को जवाब तलब कर लिया गया उमर शाकिर के रिपोर्ट लाहूर हाई कोट के जस्टिस जवाद हसन ने शहजाद और दीगर की दर्खासों पर समात की दर्खासों पुजारों के वकील ने अदालत को बताया कि महकमा पुलिस ने 1118 कौंस्टेबल्स की बरतियों के लिए इस्तिहार दिया 383 कामयाब उमीदवारों को बरती कर लिया गया है जबके 733 कामयाब उमीदवारों को नौकरी पर नहीं बुलाया गया दर्खासों पुजारों के वकील का कहना है कि महकमा पुलिस ने कामयाब उमीदवारों को बरती करने की बज़ाए नई बरतियों का इस्तिहार दे दिया है अदालत ने दर्खास पर कारवाई करते हुए 27 नवंबर और 4 अक्तूबर के महकमा पुलिस की जानिब से जारी नोटिफकेशन को मुटल कर दिया अदालत ने आई जी पंजाब से जवाब दल्ब करते हुए समाद 13 नवंबर तक मुलत्वी कर दी कैमरा मैन मुहमद यूब के साथ उमर शाकिर लाहूर नियूज और अब आपको बताते हैं कि गुर्दा स्कैंडल की तहकिकात का दारा कारवसी एफ आई ए कॉर्पोरेट क्राइम सरकल ने साओधी शेहरी को गुर्दा फरोख्ट करने वाली सना को भी शामले तफ्तीश कर लिया है सना का कहना है कि उसने गुर्दा घर बनाने के लिए फरोख्ट किया राहिल सेहित की रिपोर्ट गुर्दा स्कैंडल में घरिफ्तार मुल्जिमों से तहकीकात का सिलसला जारी सौदी शेहरी फाहद बिन हिजाब को गुर्दा फरोख्ट करने वाली सना भी शामले तफ्तीश FIA की कारवाई के फौरी बाद सना को फैसलाबाद के हस्पटाल में दाखिल करवा दिया गया था तफ्तीशी अफसर चोधरी एजास्ट ने सना को फैसलाबाद से लाहोर लाकर तहकीकात का आगास कर दिया सना ने बताया कि उसने गुर्दा एजेंट जाहरा के कहने पर फरोख्ट किया ऐसा घर बनाने के लिए जमीन की खरीदारी के लिए किया डिप्टी डारेक्टर चोधरी सरफरास का कहना है कि गुर्दों की खेर खानूनी पेवंदकारी के कारोबार से मुंसलिक अफराद के खिलाफ घेरा तंग किया जा रहा है इस ग्रो के अलावा भी ग्रो काम कर रहे हैं तो ये तो स्पेकुलेशन है ना अगर हमारे नॉलिज में आ जाए कि फलान जगा पे एक ग्रो काम कर रहा है हमारे प्रोवेंस पंजाब में और जैसा कि हकूमत पंजाब स्पेशली वजीर अला पंजाब ने भी सक्ती से का हुआ है कि इन लोगों के साथ आहनी हाथों से निप्टा जाए F.I.A. ने सना के इनकिशाफात के बाद एजेंट जाहरा की तलाश के लिए भी चापे मारने शुरू कर दिये हैं कैमरा टीम के साथ राहीर सेद लाहोर नियूज सेहत की दुनिया से खबर शामल करते हैं जैनल हस्पताल इंतजामिया का बड़ा एकदाम पहली बार बायो पोलर सेजरी मतारिफ कराते हुए जदीद तरीका इलाद से आपरेशन शुरू कर दिये गए हैं रिपोर्ट करेंगी निगार खौरम जैनल हस्पताल में जदीद तरीका इलाद बायो पोलर टी यू आरपी की मदद से मसाने का पहला आपरेशन किया गया है डॉक्टर्स के मताबिक इस टिकनॉलोजी से प्रोस्टेट ग्लाइन का आपरेशन बगर खून बहे किया जाता है मतासरा मरीज 12 घंटों में चलने फिरने के काबिल हो जाता है माहरीन का कहना है कि बायो पोलर सरजरी में पेच्चीदग्यों की शराह ना होने के बराबर है पंजाब में पहली बार सरकारी सता पर ये सरजरी करने का एजाज जनरल हस्पताल के शोबय यूरालोजी को जाता है इंतिजामिया के मताबिक अब इस जदी टिकनॉलोजी की मदद से सालाना 500 आपरेशन किये जाएंगे केमिरमेंट शान बशीर के साथ निगार पुरम लहोर नियूज जाती उम्रा से चंद किलो मिटर दूर यूसी 266 तलाब सराय के मकीन पीने के साफ पानी को तरस गए ट्यूबल नकारा जहरीला पानी पीने पर मजबूर लोग जिगर और पेट की बिमारियों की रिपोर्ट हाथों में थामे सराप अहतजाज बन गए रजा ताहिर के रिपोर्ट पीपी 161 की यूनिन कांसिल 266 तलाब सराय के साफ पानी के ट्यूबल अरसा दरास से बन ट्यूबल के इर्दगिर्द कुड़ा करकट के धेर और जानवरों का राज है अब जीना है तो पानी भी तो पीना है मुजरे सहत पानी पीने पर मजबूर लोग जिगर और पेट की बिमारियों का शिकार हो चुके हैं सबर का पैमाना लबरे जुआ तो मकीन अपनी मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट के साथ बाहर निकलाए और इहतजाच किया कहते हैं वजिर्यारा ने वादा करके वोट लिये लेकिन उनके घर से सिर्फ दो किलो मीटर दूर इलाके की अब्दर सुरते हाल है तालाब सराइ की लोगों ने जल्द अजल्द नए ट्यूवे लगाने और सिर्फ के मसाइल हल करने का मुतालिबा किया कैमरमेन उमेर रईस के साथ रजा ताहिर लाहूर न्यूज तेटर की मारूफ अदाकारा नर्गिस और निदा चोधरी में सुला के हवाले से महफिल तेटर में तकरीब हुई फनकारों की भरपूर शिर्कत ने महफिल में रंग भर दिये रिपोर्ट कर रहे हैं ताहिर बुखरी अदाकारा नर्गिस और निदा चोधरी नो साल बाद फिर एक हो गई तेटर से वबास्ता एहम शाक्सियात ने दोनों अदाकारों में सुला करा दी मेहिल तेटर में सजाए गी तकरीब में फनकारों के के लावा तेटर से वबास्ता नामवर शाक्सियात की श्रक hebt दोना अदाकारों की बगी पर थेटर आमद, डोल की थाव पर इस्तिक्बाल इस मौके पर गुलुकार, एहमर नवाज और गुलुकारा मलिका आरजु ने गाएकी के मुझाहरा करके समा बांदिया अदाकारा नर्किस का कहना था कि निदा चोधरी मेरी छोटी बेहन है, जगड़ा तो बेहन भाईयों में हो ही जाता है तो मुझे लगता है कि इस आग भाई का दिल बहुत बड़ा है, उन्होंने इतनी बड़ी प्रोडेक्शन जो है वो बनाई है निदा चोधरी का कहना था कि नर्किस मेरी सीनियर है, अगर मुझे से गलती हुई तो माफी चाहती हूँ अदाकारा नर्किस और निदा चोधरी 27 अक्तूबर को मैफिल सेटर में नए शुरू होने वाले ड्रामे एक साथ अपने फन के जल्वे दिखाएंगी कैमरा मैन अब्दर राफे के साहथ ताहिर बुखारी लहौर निउस खबरें और रिपोर्ट से आपने जाने, निउस बुलिटन से अपता के लिए इतना ही, किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए आप विजिट कीजे, लहौर निउस डॉट टीपी